हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करेंगे पैरों में होने वाले फंगल इन्फेक्शन की बात करेंगे, जिसको एथलीट फुट बोला जाता है या तो Tinea Pedis बोला जाता है। ये जो फंगल इन्फेक्शन है या तो पैर की दो उंगलियों के बीच में हो सकता है या तो जो तलवा है वहाँ पे हो सकता है। तो ये ऐसे लोगों में अमूमन काफ़ी कॉमन मिलता है जो कि ज़्यादा देर पानी में काम करते हैं, जैसे कि फार्मर वगैरह हैं जो खेती बाड़ी का काम करते हैं, जो सब्जियां लगाते हैं, या तो जो कपड़े धोने का काम करते हैं, या घर में जो मेड वगैरह काम करती हैं, ज़्यादा देर तक पानी के अंदर रहती हैं, या कुछ लोग जो स्विमिंग पूल वगैरह में काम करते हैं, ऐसे लोगों में ये इन्फेक्शन कॉमन है। और स्पेशली गर्मी के दिनों में या बरसात के दिनों में जब टेम्परेचर में ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती है, टेम्परेचर थोड़ा बढ़ा हुआ होता है, जब इन्वायरमेंट में ह्यूमिडिटी होती है, उन मौसम में ये दो उंगलियों के बीच में इन्फेक्शन काफ़ी कॉमन होता है, राइट। अब ये इन्फेक्शन में मोटे तौर पे होता क्या है, ये एक तरह का फंगल इन्फेक्शन है, डर्मेटोफाइट है। ज़्यादातर केसेस में ट्राइकोफाइटन रुब्रम करके एक फंगस होता है, उसके कारण होता है। और ये फंगस बेसिकली छुआछूत की प्रॉब्लम होती है, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में आ सकता है। तो हो सकता है कि अगर कोई व्यक्ति जो स्विमिंग पूल में काम करता है तो किसी एक को इन्फेक्शन हो तो उससे दूसरे व्यक्ति को लग सकता है, या तो आप घर में ही किसी एक सदस्य को है तो दूसरे सदस्य को हो सकता है, या तो कई बार ऐसे लोग जो टाइट जूते पहनते हैं या गीले जूते पहनते हैं, गीले मोजे पहनते हैं या प्लास्टिक वाले जूते पहनते हैं जिसमें एयर वगैरह नहीं लगती, उस केसेस में फिर ये इन्फेक्शन होने के चांसेस रहते हैं। और ये इन्फेक्शन के चांसेस तब भी थोड़े बढ़ जाते हैं अगर किसी को डायबिटीज़ की समस्या है या उसका शरीर कमज़ोर है, लीवर किडनी की प्रॉब्लम है, तो बढ़ती उम्र के साथ ये बीमारी बढ़ती है। और कुछ केसेस में जब ऐसी कुछ दवाइयाँ चलती हैं जो शरीर को कमज़ोर कर देती हैं, उन केसेस में भी ये इन्फेक्शन होने के संभावना रहती है। अब कई बार लोग परेशान रहते हैं, अलग-अलग तमाम तरह की दवाइयाँ ट्राई करते रहते हैं और ये बीमारी ठीक होती नहीं है। तो बीमारी इसलिए नहीं ठीक होती, इसको थोड़ा सा समझना पड़ेगा कि जो फंगस है वो अलग टाइप का एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, बैक्टीरिया अलग होता है, वायरस अलग होता है, जो दूसरे पैरासाइट होते हैं हेलमिन्थीज वगैरह अलग होते हैं। तो फंगल अगर इन्फेक्शन है तो एक तो एंटी फंगल ही दवाई चलेगी। कई बार क्या होता है कि जब खुद से आदमी दवाई लेता है, क्योंकि ये सब क्या लोगों को ऐसा लगता है कि बहुत छोटी प्रॉब्लम है, क्योंकि इस प्रॉब्लम में कई बार दर्द होता है, कई बार नहीं होता, कई बार ये प्रॉब्लम ज़्यादा रहती है, कई बार कम रहती है, तो लोग डॉक्टर की सलाह नहीं लेते और दवाइयाँ तमाम तरह की ट्राई करते रहते हैं। अब दवाइयों के साथ ये है कि कई बार हो सकता है आपको किस्मत से अच्छी दवाई मिल जाए, एंटी फंगल मिल जाए मेडिकल स्टोर पे, बट वो मिल तो गई है लेकिन आपने उसको सही जितना समय तक इलाज लेना चाहिए उतने समय तक इलाज नहीं लिया, और ज़्यादा चांस ये है कि आपको सही दवाई ना मिले, ऐसे दवाई मिले जिसमें कि एंटी फंगल दवाई डली नहीं है, मतलब उसमें एंटीबैक्टीरियल डला हुआ है या तो उसमें कोई स्टेरॉइड डला हुआ है, या ऐसा हो सकता है कि आपका आपके पास जो दवाई आई वो केराटोलिटिक दवाई हो, मतलब दूसरी बीमारी की कोई दवाई हो, तो ये दोनों पॉसिबिलिटी बनी रहती है। तो अब इसको अगर पहचानने की बात करें तो ये दो उंगलियों के बीच में हो सकता है, पूरे तलवे में हो सकता है, आसपास के एरिया में फैल सकता है। इसमें होता क्या है कि जो स्किन है वो कभी उसमें स्केलिंग होगी, थोड़ा उभरी हुई सी, कभी फट जाती है, उसके अंदर कई बार छोटे छोटे दाने आ जाते हैं, पस भर जाता है, या कई बार उसमें लाल कलर के धब्बे पड़ जाते हैं, वो एरिया रेड कलर की हो सकती है। तो इस तरीके से अमूमन दिखती है और खुजली होती है। तो अगर खुजली हो रही है, स्किन फट रही है, इसमें स्केलिंग हो रही है, ऊपर की सरफेस हट रही है, रेड कलर की है और पानी में आप काम करते हैं तो काफ़ी चांस है कि ये फंगल इन्फेक्शन ही हुआ होगा। फिर जांच का और तरीका होता है, अगर इस तरह के संकेत मिल रहे हैं तो ठीक है, नहीं तो उस चमड़ी से भी जांच की जा सकती है कि फंगस है कि नहीं। हालांकि अमूमन उसकी ज़रूरत नहीं होती है अगर वो बहुत ज़्यादा बिगड़ नहीं गया है गलत दवाइयाँ लगा के। अब इसके इलाज में एक तो आपको बचाव करना है और दूसरा इलाज करना है। बचाव इसलिए करना है कि अगर आप ऐसे काम कंटिन्यूस करते जा रहे हैं तो इलाज इतना सक्सेसफुल होगा नहीं, और इलाज से अगर मान लो ये इन्फेक्शन ठीक भी हुआ तो आगे आने के चांसेस रहते हैं। तो सबसे पहले अगर आप ऐसा कोई काम करते हो जहाँ पे पैर ज़्यादा गीले रहते हैं, आपको मान लो पसीना बहुत आता है, तो उस चीज़ को आपको ये ध्यान रखना है कि जूते या चप्पल या मोजे जो पहनते हो हैं वो साफ़ सुथरे होने चाहिए, साफ़ होने चाहिए। ज़्यादा पैरों में अगर पसीना आ रहा है तो पैर को आ, उसको हमेशा टाइम टाइम से साफ़ करते रहें, धुलते रहें, उसको पंखे में अपने पैर को सुखाएं। अगर मान लो गीले काम करते भी हैं, ऐसा कोई काम करते हैं जिसमें पानी में जाना ही पड़ता है, मजबूरी है, तो भी पैर को अपने कम से कम चौबीस घंटे के अंदर एक दो बार जब भी बाहर निकलें तो अच्छे से उसको सुखाएं। और आजकल ये जो दवाइयाँ आती हैं इसको लगा सकते हैं, पाउडर वगैरह भी आते हैं जो जूते में आप डाल सकते हो, ऐसे पाउडर जिसमें ये एंटी फंगल दवाइयाँ डली रहती हैं, कीटोकोनाजोल वगैरह डले रहते हैं, ये बहुत सारी इस तरह की दवाइयाँ आती हैं। तो ये तो हो गया कुछ सावधानी जिससे बचना है। और अब बात करते हैं अगर इलाज की, तो इसके लिए आपको antifungal cream लेना पड़ेगा। क्रीम से काम चल जाता है, बस ध्यान ये रखना है कि इसको लगाना थोड़े ज़्यादा दिन के लिए, कम से कम आप डेढ़ महीने का समय ले लो। होता क्या है कि इनिशियल स्टेज में जैसे आप इलाज चालू करोगे तो ये एक आध हफ्ते दस दिन बाद इम्प्रूवमेंट मिलता है और लोगों को लगता है कि बीमारी ठीक हो गई है, राइट। सबसे बड़ी गलती यहीं पर हो जाती है कि आपको जैसे लगा कि बीमारी ठीक हो गई, आपने इलाज बंद किया और एक दो महीने बाद फिर वो प्रॉब्लम चालू हो जाती है। तो ऐसी दवाई जिसमें antifungal cream है, एंटी फंगल दवाई डली है, वो वाली क्रीम आप इसको लगाना है डेढ़ महीने तक कंटिन्यूअस, सुबह शाम पैर को साफ़ रखना है। और साथ में अगर खुजली हो रही तो खुजली की दवाई आती है, मुंह से खा सकते हैं। हालांकि वो खुजली थोड़े दिन में ठीक हो जाएगी, एक आध हफ्ते में, तो आप मुंह की दवाई बंद कर सकते हैं। और दूसरा कि अगर कई बार किसी को बैक्टीरिया का इन्फेक्शन होता है, मतलब वहाँ पे पस वगैरह इकट्ठा हो जाता है, एब्सेस बन जाता है, तो उस केसेस में एंटीबैक्टीरियल दवाई खाने की भी ले सकते हैं या तो लगाने की भी ले सकते हैं, मतलब कि जिसमें एंटी फंगस भी डला हो और एंटी बैक्टीरियल दोनों का कॉम्बिनेशन हो। तो एंटी फंगल दवाई जैसे कि माइकोनाजाल है या इसके अलावा क्लोट्राइमाजाल होता है, कीटोकोनाजाल होता है, ये तीन दवाइयाँ हैं जो काफ़ी चलन में है। एक लुलिकोनाजाल करके भी दवाई आती है जो भी लगा सकते हैं। तो ये क्रीम है और ऐसे लोग जिन्होंने क्रीम काफ़ी दिन तक लगा लिया है, अपना केस बिगाड़ लिया है या हो सकता है कि उनको किसी वजह से आराम नहीं मिला है, ऐसे लोगों को फिर खाने की दवाइयाँ चलेंगी और खाने की दवाइयाँ भी थोड़ा लंबी चलेंगी, दो महीने, तीन महीने, चार महीने भी चल सकती हैं। तो खाने की भी अलग अलग दवाइयाँ आती हैं, अपने से नहीं खाना है, डॉक्टर की सलाह से लेना है, क्योंकि खाते समय कुछ जांच वगैरह होगी उसकी ज़रूरत होगी। तो ये है इन्फेक्शन जिसको हम लोग एथलीट फुट बोलते हैं। पैर की उंगलियां होती हैं तो उन उंगलियों के बीच में यहाँ पे बेसिकली ज़्यादा कॉमन होता है, क्योंकि ये एरिया अमूमन गीला रहता है, नीचे पैर का है, लोग अच्छे से उसको धुल के सुखाते नहीं हैं। तो जो फार्मर होते हैं उनमें काफ़ी कॉमन है, या ऐसे लोग जो पानी में ज़्यादा देर तक काम करते हैं, तो अगर कोई है जिसको इस तरह का इन्फेक्शन है तो अपना वो ध्यान रखे। I hope कि ये जानकारी कुछ हेल्पफुल होगी उनके लिए। So thank you so much, bye bye.